हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं H A. H A means high availability. इसका क्या यूज़ होता है, इसके क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं, इसको हम network में क्यों यूज़ करते हैं और इसके अंदर हम क्या क्या टर्म्स यूज़ करते हैं। तो ये वीडियो होगा हमारा FortiGate के ऊपर। FortiGate में HA कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, इसके हमको इसके अंदर हम कौन कौन सी टर्म्स यूज़ करते हैं। जो ये पहला पार्ट है हमारा दोस्तों, ये थ्योरेटिकल होगा। इसके बाद हमारा सेकंड पार्ट बनाएंगे हम, वो होगा हमारा practically. H A, H A means high availability. इसको समझने से पहले दोस्तों मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ। देखिए बेसिकली आपके network में क्या होता है जनरल सिनेरियो में, ये आपका firewall है, यहाँ पे आपका राउटर कनेक्टेड होगा और ये होगा आपका इंटरनेट से कनेक्टेड, ठीक है। या फिर ये भी हो सकता है ये जो firewall है ये डायरेक्टली आपका जो भी है आईएसपी इसी पर आपको केबल टर्मिनेट कर रहा है। इसके बाद क्या होता है, यहाँ पर एक स्विच होता है आपके network में और यहाँ पर आपके यूजर कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ पर एक चीज़ समझिए, अगर ये आपका firewall डाउन हो जाता है तो क्या होगा, आपके पास कोई बैकअप है? कोई भी बैकअप नहीं है, ठीक है। तो इससे क्या इम्पैक्ट होगा कि आपके जितने भी network के यूजर्स हैं वो आपका इंटरनेट नहीं एक्सेस कर पाएंगे, कोई भी आउटसाइड द सर्विस है वो उसको एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो इससे एक इम्पैक्ट आएगा आपके बिजनेस पर, आपका बिजनेस लॉस होगा। और इससे हम बचने के लिए अगर मान लीजिए हमारे पास यहाँ पर दो डिवाइस होते हैं तो क्या होता है, हमारा जो traffic है वो शिफ्ट करवा देते हैं हम दूसरे डिवाइसेस पर, दूसरे firewall पर। तो ये होता है हमारा HA का बेनिफिट। अगर हमारा एक firewall डाउन चला जाता है या एक डिवाइस डाउन चला जाता है तो हमारा traffic शिफ्ट हो जाता है दूसरे पर, जिसकी वजह से हमारे network में कोई भी डाउन टाइम नहीं आता है। अगर बेसिकली आता भी है तो कितने टाइम के लिए आएगा डाउन टाइम, दो से तीन सेकंड के लिए, मैक्सिमम फाइव सेकंड, ठीक है। तो इससे आपका बिजनेस इम्पैक्ट नहीं होगा और जितने भी आपके लैन के यूजर्स हैं, आपके एनवायरनमेंट में जितने भी यूजर्स हैं वो आपकी सर्विसेज को प्रॉपर तरीके से यूज़ कर पाएंगे, जो भी आपका आउटसाइड द इंटरनेट है या आउटसाइड द network है। ये होता है हमारा HA के benefit. This is use to provide the redundancy. ये आप देख सकते हैं redundancy प्रोवाइड करने के लिए होता है। Redundancy मतलब एक डिवाइस आपका डाउन जाता है तो आपका बैकअप स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। HA links are synchronization two or more devices. In FortiGate HA, one device will act as a primary and second will act as a secondary. इसमें हमारे पास कम से कम दो डिवाइस होने चाहिए। जो पहला डिवाइस है वो हमारा वर्क करेगा एज ए प्राइमरी, जो सेकेंडरी होगा वो वर्क करेगा एज ए सेकेंडरी। FortiGate में हम देखिए दोस्तों, जो प्राइमरी डिवाइस होता है उसको हम बोलते हैं मास्टर और जो सेकेंडरी होता है उसको बोलते हैं हम स्टैंड बाय, ठीक है, मीन सेकेंडरी डिवाइस। और इसमें जो भी हमारी जो केबलें हैं, एच ए लिंक्स हम इसको बोलते हैं, ये क्या होता है, कॉन्फ़िगरेशन हमारी जो भी होगी फायरवॉल्स में और जो भी सेशंस होंगे उनको सिंक कराने के लिए यूज होते हैं, प्राइमरी टू सेकेंडरी। इसके बाद आता है दोस्तों यहाँ पर active device synchronize its configuration with another device in the group. जो भी आपके ग्रुप में, मान लीजिए ग्रुप क्या होता है, HA का मतलब क्या आता है, ग्रुप ऑफ डिवाइसेस, ठीक है। ग्रुप ऑफ डिवाइसेस में आपके एक डिवाइस, दो डिवाइसेस भी हो सकते हैं। HA कॉन्फ़िगर करने के लिए हमारे पास कम से कम दो डिवाइस होने चाहिए और दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा एक ग्रुप। जो भी हमारा प्राइमरी firewall होगा, प्राइमरी डिवाइस होगा, वो अपने जितने भी कॉन्फ़िगरेशन है वो सिंक करेगा सेकेंडरी पर, और जो आपका सेकेंडरी अदर होगा, जितने भी और डिवाइसेस होंगे उन पर सिंक करवाता है। लेकिन हमारे पास यहाँ पर कम से कम दो डिवाइसेस होने चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं FortiGate devices are called secondary और स्टैंड बाय, ठीक है। जो सेकेंडरी डिवाइस होता है हमारा उसको हम स्टैंड बाय भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम दो टाइप से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं अच्छे, एक है Active-Active और दूसरा है active passive. Active-Active का क्या है मतलब है दोस्तों, यहाँ पर जो आपका ये इंटरनल network है, Active-Active में आपके आधे सेशंस यहाँ से जाएंगे, 50% आप सेट कर सकते हैं, 50% सेशन आपके यहाँ से जाए, आधे सेशन आपके यहाँ से जाए, ठीक है। और दूसरा होता है सेकेंडरी। देखिए Active-Active में ये बेनिफिट है, आपका जो लोड है फायरवॉल्स पर वो इंक्रीज नहीं होगा, सीपीयू यूटिलाइजेशन कम, कम होगा, मतलब कि हाई नहीं जाएगा। ये हमारे बेनिफिट्स है। और Active-Passive में क्या होगा, हमारे यहाँ पर दो डिवाइसेज होंगे और जितने भी सेशन होंगे हमारे network के वो जाएंगे हमारे प्राइमरी डिवाइस के थ्रू, ठीक है। और प्राइमरी डिवाइस किससे कनेक्टेड है हमारा, एक स्विच से, और ये स्विच किससे कनेक्टेड है, राउटर से, और राउटर क्या है, इंटरनेट से आ रहा है, ठीक है। जो भी ये राउटर होगा वो आईएसपी का राउटर होगा और इससे हमें इंटरनेट की कनेक्टिविटी मिल गई। Active-Passive में क्या होगा, जितने भी हमारे सेशन है वो जाएंगे यहाँ से, अगर ये डाउन जाता है तो हमारा जितना भी traffic है वो शिफ्ट हो जाएगा सेकेंडरी पर। ये होता है हमारा Active-Passive, जो सेकेंडरी है वो बन जाएगा प्राइमरी। और FortiGate में दोस्तों हम कौन सा, अ, कौन सी प्रोटोकॉल यूज करते हैं, इसमें हम यूज करते हैं FGCP, जिसको हम बोलते हैं FortiGate क्लस्टरिंग प्रोटोकॉल। और इसमें जो पोर्ट हम यूज करते हैं वो 703 पोर्ट यूज करते हैं और 23 पोर्ट यूज करते हैं, ठीक है, heartbeat Synchronization के लिए।
इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर देखिए अब इसके बाद आता है ओवरराइड। ओवरराइड क्या होता है यहाँ पर, ओवरराइड हम यूज करते हैं FortiGate में। बाय डिफॉल्ट हमारा FortiGate के अंदर डिसेबल होता है। अगर आप इसको अनेबल करते हैं तो क्या होगा, देखिए एग्जांपल लेते हैं यहाँ पर। मान लीजिए आपके दो डिवाइसेस हैं और ये आपका आईएसपी का राउटर है, ठीक है। ये राउटर का सिंबल हो गया और ये इंटरनेट हो गया आपका, और ये कनेक्टेड है ऐसे, और यहाँ पर हमारा स्विच हो गया F W two, F W one, और ये हो गया स्विच। देखिए अभी क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर ओवरराइड में अगर ये आपका प्राइमरी डिवाइस है और ये हो गया आपका सेकेंडरी, ये हो गया हमारा प्राइमरी, तो प्राइमरी यहाँ पर डाउन चला गया, तो इस केस में क्या होगा, हमारा जो सेकेंडरी है, सेकेंडरी डिवाइस है वो बन जाएगा हमारा प्राइमरी, ठीक है, पी फॉर प्राइमरी। अगर हमारा सेकेंडरी जो डाउन गया डिवाइस वो अगेन हमारा अप आता है और हमने ओवरराइड यहाँ पर अनेबल कर रखा है, तो इस केस में जो हमारा प्राइमरी डिवाइस है वो अगेन प्राइमरी बन जाएगा, ठीक है, मतलब कि जो प्राइमरी था वो अगेन प्राइमरी बन जाएगा। और लिंक मॉनिटर यहाँ पर क्या होता है, लिंक मॉनिटर ये आपके समझिए यहाँ पर वैन लिंक है, ठीक है, वैन वन, वैन वन, ठीक है, ये आपका स्विच है, यहाँ पर आपने ये कनेक्टिविटी दे रखी है अपने firewall पर। जो अभी आपका firewall है प्राइमरी वो है ये वाला। अभी क्या हो रहा है, आपके जितने भी सेशन बन रहे हैं वो इस वाले firewall से बन रहे हैं, जो भी आपका traffic जा रहा है इस वाले firewall से जा रहा है, ठीक है। तो अभी क्या होगा, मान लीजिए आपका ये वाला लिंक जो है वो डाउन चला गया, फेल हो गया, या फिर आपने ये वाला लिंक आपका फेल हो गया और ये लिंक आपने लिंक मॉनिटर के अंदर डाल रखे हैं, इनमें से कोई भी लिंक आपका फेल हो गया तो इस केस में क्या होगा, आपका जितना भी traffic है वो शिफ्ट हो जाएगा सेकेंडरी डिवाइस पर, ठीक है। लिंक failover का ये मीनिंग है। इसमें जरूरी नहीं है कि आपका डिवाइस failover हो, अगर आपका डिवाइस failover होगा तो भी आपका सेशन जितने भी होंगे या आपका जो भी traffic है वो बाय बाईपास हो जाएगा सेकेंडरी पर, मतलब कि जो भी आपका traffic है वो जाएगा सेकेंडरी पर, ठीक है। तो इनमें से कोई भी केस होता है, या तो आपका वैन का लिंक डाउन हो या आपका लैन का हो, जो भी आपने लिंक मॉनिटर के अंदर इंटरफेस खोल कर रखे हैं उनमें से कोई भी इंटरफेस डाउन जाता है तो आपका जो है failover हो जाएगा।
और सेशन पिक सेशन पिकअप एक हमारा ऑप्शन होता है यहाँ पर। सेशन पिकअप में क्या होता है दोस्तों, जनरली देखिए यहाँ पर जो भी आपके इंटरफेस होंगे हार्ट बीट के, ये होंगे Synchronization के लिए। अगर मान लीजिए आपका ये फेल ओवर होता है डिवाइस, ठीक है, ये डिवाइस फेल चला गया, तो इसको फेल ओवर होने के बाद मतलब कि आपका जो traffic है मूव होगा सेकेंडरी पर, उसको कितना टाइम लगता है, उसको मान लीजिए दो से तीन सेकेंड या मैक्सिमम फाइव टू सिक्स सेकेंड, ठीक है, इतना टाइम लग रहा है आपका डिवाइस फेल ओवर होने में। अगर आपने ये सेशन पिकअप अनेबल कर रखा है तो इससे क्या होगा, आपका टोटली कुछ भी डाउन टाइम नहीं जाएगा, या मैक्सिमम वन सेकेंड, ठीक है। अगर आपने ये अनेबल नहीं कर रखा है तो फाइव टू सिक्स सेकेंड का आपका डाउन टाइम जा सकता है, बट सेशन पिकअप में आपको पता भी नहीं लगेगा कब आपका फेल ओवर हो गया, यूजर को तो पता ही नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये होता है हमारा यहाँ पर सेशन पिकअप का बेनिफिट। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हम क्या देखेंगे अभी जो नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, ये तो था हमारा थ्योरेटिकल पार्ट। जो हमारी टोपोलॉजी होगी वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारे पास यहाँ पर टोपोलॉजी होगी। जूम कहाँ से होगा, तो जूम देखना पड़ेगा मुझे। यहाँ पर हमारे पास firewall वन होगा ये, और ये होगा firewall टू। यहाँ पर ये हमारे पास राउटर होगा आईएसपी का, और यहाँ से एक केबल हम रन करेंगे हमारे firewall सेकेंडरी पर, और सेम होगी हमारे प्राइमरी पर। और जो भी आपके ये जो, ये जो इंटरफेस है ना जिस पर केबल जाएगी आपके इस वाले राउटर से या स्विच से, ठीक है, स्विच होगा हमारे यहाँ पर, इस वाले स्विच से जो भी केबल जाएगी आपके फायरवॉल्स में, यहाँ पे ये जो पोर्ट आपका firewall का ये सेम होना चाहिए, ठीक है। अगर ये आपके डिफरेंट पोर्ट होंगे तो आपका HA कॉन्फ़िगर नहीं होगा। और दूसरी एक बात और जो सबसे इम्पोर्टेंट है, अगर आपको HA कॉन्फ़िगर करना है तो आपके डिवाइसेस क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। सेम मतलब कि मॉडल, मॉडल सेम होना चाहिए, ओएस सेम होना चाहिए। इसके बाद जो आता है Interfaces, Interfaces अगर मान लीजिए आपके पास प्राइमरी में ट्वेंटी फोर है तो सेकेंडरी में भी कितने होने चाहिए, ट्वेंटी फोर, ठीक है। ये चीज़ें आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो डिवाइस की कॉन्फ़िगरेशन है, और डिवाइस की कॉन्फ़िगरेशन मीन्स डिवाइस की कॉन्फ़िगरेशन तो सेम होगी, ओएस सेम होना चाहिए, मॉडल सेम होना चाहिए, इंटरफेस की जो क्वांटिटी है और जो आपके ईथर चैनल, ईथर चैनल नहीं, और जो आपके एसएफपी पोर्ट है वो सेम होनी चाहिए इसमें। तो ये आपकी रिक्वायरमेंट है HA कॉन्फ़िगर करने के लिए, ठीक है। ये हमारा टोपोलॉजी है, ये हमारे वैन इंटरफेस होंगे यहाँ पर, ये हमारे लैन इंटरफेस होंगे, और ये हमारा स्विच होगा। स्विच से हमारे पास पीसीज कनेक्टेड होंगे। तो इस वीडियो को हम यहाँ पर एंड करते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिकल को देखते हैं। Thanks for watching.